खोलता हो और महसूस करता हो जैसे हम इस्वर को महसूस कर सकते हैं हवाओं को महसूस कर सकते हैं देख नहीं सकते वैसे हम सांती को महसूस कर सकते हैं एक आगरता को महसूस कर सकते हैं और यहाँ महसूस करने का अभ्यास दिनिरंतर जारी रहे जीवन में तो हम इसके लाव को ही अपने जीवन में देख सकते हैं हमारे आच्रण, हमारे विचार, हमारे वेभार से दूसरा भी प्रभावित हो करके यह कहता है कि यह मुक व्यक्ति का आदर्स जीवन एक दम आदर्स से युक्ट हो गया हमने वैसे ही बन करके वैसे ही प्रकास पुणी बन करके वैसे ही अंधेरे से प्रकास की तरफ जाना अज्यानता से ज्यान की तरफ जाने का संकल्प लेते हुए धीरे धीरे आँखों को खोलते हैं और महसूस करिये कि मैं तीन चार मिनिट में केवल सांसों पे ध्यान टिका करके वाहे असक्तियों से अपने आप को मुक्त करके और प्रमात्मा के साथ युक्त होने का जो प्रेपल कि आप रयास किया वह वास्तों में यदि ऐसा जीवन भर चले तो मेरा जीवन शखल हो जबता है अब आपको को खूल करके और महसूस करियांखों को खूल के समय आपको बिज़ाख दिद्बता काम होता है उसक्तिमात्मा के बिज़ाख शरूप का दर्सन होता है और धीरे धीरे आपको को खूल लिया एक आएक कभी भी ध्यान के बाद जटके से आप नहीं खोला जाता है यही तो नहीं जो तरंग बना हुआ है वो बेप कर जाता है यह आएक तो धीरे धीरे पलकों को हटाते हैं पंखुडियों की तरह और यवांख जो खूल जाए तब जा करके हम समय में प्रिद्बते जाते हैं आप लोगों को इतने मिनत में लगा कुछ सांत जैसा मन को लगा है कुछ शांती जैसा भाव तब रहना ऐसे रोज करना है पांच मिनट भस्री का प्रणयाम तो भस्री का प्रणयाम करेंगे तो इसका बेज्ञानिक लाव क्या है कि हमारे अंदर और ऑक्सिजन ज्यादा मातरा में हम ले पाएंगे और ऑक्सिजन ज्यादा मातरा में लेंगे तो हमारा सरीर हमेशा क्या होता है जागरित होता है जो हमारे सेल्स डी जेनरेट हो रहे है जो मिर्त प्राय हो रहे है वो क्या होगा तो मेरा सेल्स का पुरेजागरण हो जाए, तो सेल्स से बना हुगा या शारी कथे भी मिर्ट प्राय हो नहीं होगा, इसलिए इन प्रणयामों को ध्यान पुर भग, ध्यान एउक्षुक्यों करके करना है, अब आयत वासन अब पैरों को फैला लेते हैं तब प्रोडाराइ जिरे थे में थो लिगेस एही सूड़ लिगे किसी का पर अब फार ग्या ओ तो ये कशे हो विले लेगे चिछ तो छो किसी도 शिरना हो तो पा्रम है जा तो कि अब आते हैं अगला भ्यास कपाल भाती का बैट यह सीधा और कपाल भाती भी पांच मिनट का वाए कम से कम 15 मिनट का भ्याज उसमें